Hello friends, welcome back to my YouTube channel garden work. तो आज मैं जिस टॉपिक पे वीडियो लेके आई हूँ, ये हमारा है golden bottle brush plant और एक वैरायटी और आती है हमारी golden bottle brush की ये। इसको Australian golden bottle brush plant के नाम से जाना जाता है। तो golden bottle brush की मैंने कई वीडियो अपलोड कर रखी है। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और पुरानी वीडियो क्लिक करके इसी Garden work चैनल को क्लिक करके आप देख सकते हैं। शॉर्ट्स भी मैंने अपलोड कर रखी है और व्लॉग भी। तो आइए अब आते हैं टॉपिक पे। ये हमारा golden bottle brush का प्लांट है। इसमें कोई फ्लावरिंग नहीं होती है। ये जो है मेडिसिनल प्लांट है और बहुत ही ये बस क्या है कि बर्ड्स को अट्रैक्टिव कर मतलब अट्रैक्ट करता है। और दूसरी बात है कि दूसरी तरफ हम इसको अगर देखें तो ये है Australian गोटल golden bottle brush का प्लांट, जिसको आ, मतलब कि आप रोड साइड में देखते हैं, मिलता होगा आपको, कहीं ना कहीं देखने को मिल ही जाता होगा। और ये फ्लावरिंग प्लांट है। इसमें जो है रेड या आप बोल दीजिए कि डार्क ऑरेंज टाइप का फ्लावर आता है। बॉटल के जैसे कि बॉटल के जो ब्रश होता है ना, उस टाइप का नीचे को लटकते हुए फूल निकलते हैं। इसमें बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है। तो काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि golden bottle brush शायद जो है वही वाला प्लांट है। जब मैं golden bottle brush की बात करती हूँ तो मोस्टली लोगों के दिमाग में यही आता है जो उन्होंने देख रखा है रोड साइड पे, जिसमें कि फ्लावर्स आते हैं रेड कलर के। मोस्टली लोग दिमाग में वही स्ट्रक्चर या वही खाका बनाते हैं कि ये वही वाला प्लांट है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये प्लांट और ये प्लांट एकदम अलग है। इस प्लांट में फ्लावर्स नहीं आते हैं और ये जो हमारा Australian golden bottle brush होता है, इसमें हमारा जो है फ्लावर आता है, लाल रंग का फूल आता है, जो कि एक बॉटल ब्रश की जो ब्रश जो हमारी बॉटल धुलने वाली होती है ना, ब्रश जो होता है उसी के नुमा, उसी की तरह का होता है और वो नीचे को लटकता हुआ होता है। अभी इसमें फ्लावर नहीं लगा है इसलिए मैं इसको आपको नहीं दिखा सकती हूँ, लेकिन मैं एक्सप्लेन कर दे रही हूँ कि इसमें डिफरेंस क्या है golden bottle brush और Australian bottle brush में। तो इसकी पत्तियाँ जो होती हैं आप देख सकते हैं, ये बहुत ही हरे रंग के मतलब लाइट ग्रीन होती हैं और छोटी-छोटी होती हैं। और ये ऑस्ट्रेलियन जो बॉटल ब्रश का प्लांट है, इसकी पत्तियाँ डार्क ग्रीन होती हैं और थोड़ी सी लंबी होती हैं, है ना। देखने में खूबसूरत ये भी लगता है और देखने में खूबसूरत ये भी लगता है। मेन दूसरा डिफरेंस है कि इसमें फ्लावर नहीं आता है और इसमें फ्लावर आता है। पत्तियों का डिफरेंस और फ्लावर के डिफरेंस से आप पता कर सकते हैं कि ये golden bottle brush का प्लांट नर्सरी वाले हमको दे रहे हैं या फिर Australian bottle brush का। तो जो लोग कंफ्यू जिन लोगों को आज तक कंफ्यूजन थी कि golden bottle brush ये Australian bottle brush को मिक्स कर दे रहे थे, उनके लिए मैंने ये वीडियो खासकर बनाई है। और सच बताऊँ तो मैं भी पहले यही सोचती थी कि ये जो बॉटल ब्रश का प्लांट है, जब मैं नर्सरी में लेने गई थी तो मैंने सोचा शायद मेरे इस फ्लावरिंग मतलब इस प्लांट में जो है फ्लावर आएँगे तो बाद में एक्सपीरियंस से पता चला कि नहीं। फिर मैंने नेट पे सर्च किया तो पता चला कि golden bottle brush का प्लांट अलग है और ये Australian golden bottle brush का प्लांट अलग है। तो मैंने सोचा कि कई लोग मेरी तरह होंगे जिनको जानकारी नहीं होगी और कंफ्यूज होंगे तो क्यों ना उनके डाउट को क्लियर किया जाए और इन दोनों में डिफरेंस बताया जाए। जैसे कि मेरा डाउट क्लियर हो चुका है, दोनों में अंतर मुझे पता चल चुका है, दोनों की पत्तियाँ अलग होती हैं, दोनों में फूल एक में आता है एक में नहीं आता है। मेन पहचान यही है, बाकी बहुत सारी हैं। मैं किसी दिन फिर से वीडियो बनाऊँगी डिटेल में। फ़िलहाल के लिए अभी इतना आप जान लीजिए कि आप नर्सरी वाले से लेने जाएँगे तो आप उससे पूछ लीजिएगा कि इसमें आप पत्तियाँ तो देख के इस वीडियो को ओपन करिएगा, देखिएगा, पत्तियों का डिफरेंस तो आपको तुरंत पता चल जाएगा। लेकिन बाकी चीज़ें आप उससे ओरल पूछ सकते हैं कि इसमें लाल रंग के फूल आएँगे कि नहीं आएँगे। अगर वो बोलेगा कि लाल रंग के फूल आएँगे तो वो आपको golden bottle brush नहीं दे रहा है, वो आपको Australian golden bottle brush दे रहा है। और अगर उसमें बोलता है कि फूल नहीं आएँगे तो वो आपका golden bottle brush का प्लांट होगा। तो जिस लिए मैंने वीडियो बनाई है, मैंने बस आपको डिफरेंस बताने के लिए और नर्सरी वाले आपको ठग ना सकें, बस इसलिए मैंने बताई है। और इसका प्राइस अगर हम बात कर लें तो ये बहुत ही कम कीमत में लगभग डेढ़ सौ, एक सौ चालीस रुपये में आ जाता है ये Australian bottle brush वाला। और इसकी बात करें हम तो ये काफ़ी कॉस्टली होता है, साढ़े छः सौ लेके साढ़े आठ सौ तक का इसको हम कह सकते हैं। बहुत से नर्सरी वाले देते हैं और आजकल तो बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है तो ये काफ़ी कॉस्टली आ रहा है। जब मैंने शुरू शुरू में करा था तो मुझे साढ़े छः सौ का मिला था, लेकिन अब ये काफ़ी महंगा आ रहा है। और ये अगर आप ज़मीन में लगाइए तो बेस्ट होगा, क्योंकि गमले में बहुत अच्छे से चल नहीं पाता है, क्योंकि ये बड़ा प्लांट है और रूट बाउंड ज़रूर हो जाता है। तो ये देखिए दो साल मेरा रूट बाउंड हो चुका है, मैंने आपको दिखाया था और पूरी डिटेल दिखाई हुई है। और इसको अगर हम कहें तो ये दोनों में लगाने का तरीका जो है, एक तो आप प्लांट खरीद लीजिए नर्सरी से, दूसरा है कि इसकी भी कटिंग लगती है और इसकी भी कटिंग लगती है। जो Australian golden bottle brush का प्लांट होता है उसकी भी हम कटिंग लगा सकते हैं और ये जो golden bottle brush simple वाला होता है इसकी भी कटिंग लगाते हैं। दोनों को कटिंग से हम प्रोपोगेट कर सकते हैं, दोनों की कटिंग लगती है। दोनों की कटिंग आप जुलाई में लगाइए तो बेस्ट है मंथ, इसलिए क्योंकि जो है उसमें मानसून आ जाता है, बारिश शुरू हो जाती है तो हमारी कटिंग अच्छे से सर्वाइव कर जाती है और उसमें रूट्स अच्छे से निकल पाते हैं। तो बहुत ठंडी और बहुत गर्मी से, गर्मी में जो है आप दोनों की कटिंग लगाने से बचिएगा। और दोनों की क्यों, बहुत से ऐसे प्लांट्स हैं जिनकी कटिंग हम जो हार्डी प्लांट्स होते हैं उनके जो मोटे स्टिक्स वाले होते हैं उनके नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि वो फिर रहती नहीं है। और अगर आप बारिश में लगाएंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी कटिंग सक्सेस होगी। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और वीडियो को लोगों के साथ शेयर कर दीजिए और बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबा लीजिएगा।
ये मैं बार बार आपसे बोलती हूँ, लेकिन आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो आप लोग प्लीज़ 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 जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और फुल वॉच कीजिए बिना स्किप करे वीडियो। क्योंकि जो लोग सोचते हैं कि इस चैनल पे ऐसे ही बातें बताई जाती है तो ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ही ऑथेंटिक और रियल कंटेंट इस पे जो है शेयर किया जाता है। तो अगर आपको सही में मतलब प्लांट्स के साथ क्या क्या होता है, कैसे उसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे उसमें रूट्स बाउंड हो जाए तो फिर उसे हम सही कर सकते हैं, रीग्रो कर सकते हैं, कटिंग से कैसे ग्रो कर सकते हैं, और बहुत से जो कन्फ्यूज़न्स होते हैं प्लांट्स में सेम नेम का होता है या सेम वैरायटी के आप लोग कन्फ्यूज होते हैं, सारे डाउट्स इस चैनल पर क्लियर किए जाते हैं। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो इस golden bottle brush वाले वीडियो को शेयर कीजिए सबके साथ, जिससे सब लोग अच्छे से नॉलेज गेन कर सकें और कन्फ्यूजन उनका दूर हो सके। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.